Hello student, welcome to Chemistry Planet. Myself doctor Satyam Mishra. हम लोग पढ़ रहे हैं General Organic Chemistry. इसके ऊपर ऑलरेडी हमने एक लेक्चर कवर किया है जिसमें हमने पढ़ा है आपको बॉन्ड क्लीवेज, जहां डिस्कशन किए थे हम लोग होमोलिटिक क्लीवेज और हेट्रोलिटिक क्लीवेज के बारे में, और हमने पढ़ा था रिएक्शन इंटरमीडिएट, जहां हमने पढ़े हैं carbocation, carbanion, carbon free radical, carbene और नाइट्रीन। आगे बढ़ते हैं हम G.O.C में, G.O.C पार्ट वन पढ़ रहे हैं जिसको अपन General Organic Chemistry बोलते हैं। Reaction Mechanism के इस सेक्शन में third topic that is attacking reagent. हम लोग Attacking Reagents के ऊपर आ जाते हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे Attacking Reagent. Attacking Reagent को अपन Reagents भी बोलते हैं। यह मेनली, मेनली देखा जाए दो टाइप का होता है और जनरली चार टाइप का होता है। ठीक है, मेनली दो टाइप का होता है और जनरली चार टाइप का होता है। मेनली जो दो टाइप है उसके अंदर आता है यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल, क्या electrophile and nucleophile, electrophile and nucleophile. और जनरली बात करेंगे अपन तो एम्बीफाइल एंड एम्बिडिएंट भी इसी में ऐड हो जाएंगे। तो पहला यहाँ पे जो हमारा है इलेक्ट्रोफाइल। इलेक्ट्रोफाइल को अपन Electrophilic Reagents भी बोलते हैं। इलेक्ट्रोफाइल को अपन Electrophilic Reagents भी बोलते हैं। इसको ब्रेक करोगे आप इलेक्ट्रोफाइल्स को तो दो सेंटेंस मिलता है, इलेक्ट्रो एंड फिलिक। इलेक्ट्रो का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन, फिलिक मतलब लविंग, मतलब जो इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीसीज होंगे उसको हम इलेक्ट्रोफाइल्स बोलते हैं। ठीक है, यही सब Attacking Reagents जो हैं वह सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल्स के ऊपर या इंटरमीडिएट्स के ऊपर अटैक करके प्रोडक्ट बनाते हैं। तो इसीलिए ये सब जितने भी Reagents हैं हमारे सारे ऑर्गेनिक रिएक्शन के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत ही केयरफुली इस लेक्चर को देखना है। ठीक है, अभी जो G.O.C के जितने भी लेक्चर होने वाले हैं इसके ऊपर, उन सब में आपका कंसंट्रेशन मैक्सिमम होना चाहिए। और मैं तो आपको सजेस्ट करता हूँ कि मोर एंड मोर टाइम दो और इस वीडियो को कम्प्लीटली देखें। मैं कभी भी किसी लेक्चर में किसी से रिक्वेस्ट नहीं करता हूँ कि भाई आप लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, नो, कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, आप कर दे रहे हो तो उसके लिए thank you, लेकिन पढ़ो, ये मैं हमेशा सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ। इसीलिए आपसे ये भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि पूरा लेक्चर आप ज़रूर देखें, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इसके अंदर है। और जैसे ही यह टॉपिक फिनिश होगा, आपके सामने जो पीडीएफ दिख रहा है या फिर जो मेरा हैंड रिटन नोट्स है, इसमें से कोई एक आपके साथ शेयर होगा। अभी यह टॉपिक मतलब कंप्लीट नहीं हुआ है। तो Attacking Reagents हम बात कर रहे थे इलेक्ट्रोफाइल के बारे में, electron loving, electron filling species के बारे में। The reagent which attack on negative of the molecule और loves electron are called electrophiles. Electrophiles may be positively charge और इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट मॉलिक्यूल। ठीक है, जब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा तो उसके पास ऑक्टेट ना होकर सेप्टेट या सिक्सटेट होगा। मतलब कैसे होगा, सिक्सटेट या फिर सेप्टेट कन्फिगरेशन होगा, उसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होंगे। ठीक है, अब आप देखो इलेक्ट्रोफाइल्स क्या है, जो कि अटैक करेगा नेगेटिव पार्ट ऑफ मॉलिक्यूल्स, या जो इलेक्ट्रॉन लविंग हो, इलेक्ट्रॉन जिसको चाहिए वह इलेक्ट्रोफाइल है। इलेक्ट्रोफाइल दो टाइप हो सकते हैं, पॉजिटिवली चार्ज्ड और न्यूट्रल। मैं अगर बात करूं पॉजिटिवली चार्ज के तो उसके एग्जांपल है H plus, S O three plus, N O plus, N O two plus, X plus, R plus, C six H five N two plus, diazonium ion, ठीक है, C H two O H plus, C H three C double bond O plus, C H two double bond C H plus. इन सब के ऊपर प्लस चार्ज है या कॉमनली यूज्ड इलेक्ट्रोफाइल्स है जो बार बार हमारे लिए मिलेंगे। इनमें जितने भी रिएजेंट की मैं बात करने वाला हूँ, समझो कि आपके पूरे इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में जितने भी रिएक्शंस हैं ऑलमोस्ट हर जगह यह कवर कर लेंगे एक्सेप्ट नेम रिएक्शन, क्योंकि नेम रिएक्शन स्पेसिफिक होते हैं, थोड़ा अलग टाइप के होते हैं, उसको अपन इसमें इंक्लूड नहीं कर सकते, ठीक है। अब दूसरा है neutral electrophiles. Neutral electrophiles which possess a electron deficient, क्या है? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है। All Lewis acids such as B F three, A L C L three, S O three, Z N C L two, B C L two, F E C L three, S N C L two, C O two and S N C L four. ये सब के सब जो लुईस एसिड्स हैं ये सब न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल्स हैं। इन सब के पास भी क्या है, मतलब इलेक्ट्रॉन लविंग कैपेसिटी है, लेकिन इनका नेचर कैसा है, they all are electron deficient, मतलब इसमें से कंपाउंड्स के पास इनकम्प्लीट ऑक्टेट है, ठीक है। बताया जाता है the neutral atom that accept electron from the substrate. हमारे पास जैसे कि कार्बोनिल कंपाउंड है, सी डबल बॉन्ड ओ है, यहाँ पे लोग कन्फ्यूजन होता होगा कि सर कहाँ से इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, तो आपके सामने जो ये स्टार मार्क से दिख रहा है, यह स्टार दिख रहा है कार्बन पे, यह एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे स्टार दिख रहा है, यहाँ पे आर एम जी एक्स में एम जी दिख रहा है, यहाँ पे आई सी एल में आई प्लस दिख रहा है, आई ना, देखिए। वैसे ही C H three C N में सी के ऊपर स्टार मार्क्स है, आर सी एल में आर के ऊपर है, आर ओ में आपको आर के ऊपर है, आर ओ एच में ऑलरेडी यहाँ से आर ओ एच टू है तो प्लस चार्ज होगा ही। तो यह न्यूट्रल के बारे में है। कुछ एग्जाम्पल नीचे भी है। यह स्टार मार्क्स का मतलब हुआ star indicates the atom that accept electron. Free radical carbenes and nitrene act as electrophile. बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात, ध्यान से सुने। फ्री रेडिकल कार्बीन और नाइट्रीन ये सब कोई इलेक्ट्रोफाइल के जैसा बिहेव करते हैं। और रीजन बता देता हूँ, फ्री रेडिकल में सेवन इलेक्ट्रॉन है तो एक इलेक्ट्रॉन लेगा, कार्बीन में सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो दो इलेक्ट्रॉन लेगा, नाइट्रीन में भी सिक्स इलेक्ट्रॉन है तो ये भी दो इलेक्ट्रॉन लेगा। मतलब फ्री रेडिकल हो, कार्बीन हो या फिर नाइट्रीन हो, किसी बात किसी का भी ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, इसीलिए ये लोग भी इलेक्ट्रोफाइल जैसे बिहेव करेंगे। तो हमने अभी तक देखा अभी यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल्स के बारे में। Attacking Reagents हमने देखा है इलेक्ट्रोफाइल्स दो टाइप के होते हैं, पॉजिटिवली चार्ज और न्यूट्रल। इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रॉन लविंग है, मतलब नेगेटिव पार्ट ऑफ मॉलिक्यूल या इलेक्ट्रॉन के ऊपर अटैक करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे है न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट और न्यूक्लियोफाइल्स, न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट और न्यूक्लियोफाइल्स। अब न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट जो है, जिसको अपन न्यूक्लियोफाइल्स बोलते हैं, ध्यान से देखोगे तो दो पार्ट में ब्रेक होगा, न्यूक्लियो एंड फाइल्स। न्यूक्लियो का मतलब होता है न्यूक्लियस, फाइल्स मतलब लविंग, न्यूक्लियस लविंग। हम सबको ही जानते हैं कि न्यूक्लियस के अंदर अगर चार्ज की बात करें तो केवल प्लस चार्ज होता है, क्योंकि न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन है। न्यूट्रॉन के ऊपर कोई भी चार्ज नहीं होता, प्रोटॉन के ऊपर प्लस चार्ज होता है। तो जब बात होगा न्यूक्लियस का और न्यूक्लियस में प्रेजेंट चार्ज का, तो अनडाउटेडली वह प्रोटॉन होगा। तो न्यूक्लियोफाइल जो होंगे, जिसको अपन न्यूक्लियस लविंग बोलते हैं, न्यूक्लियस मतलब प्लस चार्ज और लविंग मतलब जो प्लस चार्ज को चाहे, जो प्लस चार्ज के ऊपर अटैक करे। तो न्यूक्लियोफाइल रिएजेंट और न्यूक्लियोफाइल्स, न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट और nucleophiles which attack on positive site of substrate और लव the न्यूक्लियस. जो पॉजिटिव साइट पर अटैक करे या न्यूक्लियस लविंग हो, उसको अपन न्यूक्लियोफाइल बोलते हैं। जैसे कि इलेक्ट्रोफाइल दो पार्ट में था, चार्ज्ड और अनचार्ज्ड, वैसे ही न्यूक्लियोफाइल्स भी दो टाइप के हैं आपको, negatively charge nucleophile and uncharged nucleophile, ठीक है। अब जो अनचार्ज्ड होंगे उनके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, उनके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, और जो नेगेटिवली चार्ज होंगे उसके ऊपर माइनस चार्ज होगा। पहले आते हैं अपन एग्जाम्पल देखते हैं नेगेटिवली चार्ज के, जैसे कि H minus, O H minus, O R minus, C N minus, X minus मतलब हैलाइड आयन, और एक्स के अंदर आ गया fluoride, chloride, bromide and iodide. फिर आता है आर माइनस, फिर R C O minus, N H two minus, ठीक है, फिर R C O N H C H two minus, S H minus, S H O four minus, N O three minus, R S minus, C O three minus. इन सबके ऊपर, इन सबके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, ठीक है।
उसका आते हैं अपन all Lewis bases which contain lone pair may behave as nucleophile. Nucleophile lone pair वालों की बात करें अपन तो ज़बरदस्त एग्जांपल है H two O, water molecule. देखो ध्यान से, यहाँ पे वाटर में, वाटर में थोड़ा जूम कर देने दो, यहाँ पे वाटर दिख रहा है आपको, इस वाटर में ऑक्सीजन के ऊपर दो लोन पेयर है। वैसे ही अल्कोहल आर ओ एच, इसके पास भी दो लोन पेयर है। ईथर आर ओ आर, यहाँ भी दो लोन पेयर है। एन एच थ्री, यहाँ भी एक लोन पेयर है। R N H two primary amine, यहाँ भी लोन पेयर है। R three N tertiary amine, यहाँ भी लोन पेयर है। R S H thio alcohol, यहाँ भी दो लोन पेयर है। R S R thio ether, यहाँ भी दो लोन पेयर है। और एक और आता है एच टू एस, यहाँ भी दो लोन पेयर है। ये जितने भी एग्जाम्पल हमने अभी देखा है, इन सबके ऊपर लोन पेयर है और लोन पेयर होने के कारण यह बिहेव करेंगे आपको न्यूक्लियोफाइल्स टाइप के, या फिर इसको न्यूक्लियोफिलिक रिएजेंट अपन बोलेंगे। मतलब कि ये लोग जब भी अटैक करेंगे तो जहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो, या ऐसे बोलूँ जहाँ पॉजिटिव चार्ज हो, वहाँ पे जाके अटैक करेंगे। तो इलेक्ट्रोफाइल के साथ न्यूक्लियोफाइल भी हो गया, या दो मेन था, इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल ही मेन है, मतलब रिएजेंट। इनके अलावा दो और होता है, उसके ऊपर आते हैं, ठीक है। अब आने से पहले एक बात और इसमें थोड़ा सा ऐड कर दूं मैं, जैसे कि यहाँ देख रहे थे अपन ना, जिसके ऊपर लोन पेयर था, कुछ एग्जाम्पल्स है, एग्जाम्पल में अपन इंडिकेट कर रहे हैं कि कौन सा पार्ट इसमें इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा और कौन सा नहीं करेगा। जैसे हमारे पास R M G, R M G है, तो अपन जानते हैं हमेशा आर माइनस होगा और एम जी कैसा होगा, प्लस के फॉर्म में। आर एम जी एक्स में आर माइनस और एक्स माइनस होता है और एम जी टू प्लस होता है। अगर इस आर एम जी एक्स को इसमें से ढूंढना हो भाई कि कौन सा पार्ट हमारा इलेक्ट्रोफाइल है, तो आर माइनस क्या होगा, इलेक्ट्रो सॉरी या न्यूक्लियोफाइल होगा। यह कैसा होगा, न्यूक्लियोफाइल। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे, सर इससे पहले भी हमने आर एम जी एक्स लिया था, इस बार भी ले रहे हैं, तो ध्यान दें वहाँ आर एम जी एक्स दिखा देता हूँ, कंफ्यूजन ना हो। यहाँ जो आर एम जी एक्स था, यहाँ एम जी के ऊपर स्टार है, मतलब एम जी जो है यह इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, और यहाँ जो है आर एम जी एक्स में आर के ऊपर स्टार है, मतलब यहाँ पे आर इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा। वैसे ही आर एल आई में आर है, L I L H four में एच है, C H three C N में C H three C N में एन है, N A B H four में एच है, are to Z N में आर है, R two C U L I में आर भी है, आर टू सी डी में आर है, B U two A L H में बी यू आपको है और एच भी है। इसमें बहुत सारे ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड जैसे R two C D, R two C L I, R two Z N, ठीक है, या फिर R M G X, R L I, ये सब के सब ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड के एग्जाम्पल्स हैं। गिलमैन Reagent हो, फ्रैंकलैंड Reagent हो, या फिर क्या बोलते हैं इसको ग्रिग्नार्ड Reagent हो, ये सब के सब आते हैं हमारे आपको ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड्स में। अच्छा, यहाँ तक आए हैं तो दो बातें और इसमें ऐड कर दें। अगर जनरल अप्रोच देखा जाए Reagents के, तो Reagents चार टाइप के होते हैं, मैं पहले ही बोला था, हमने दो देखा है, इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल। अब आते हैं एम्बिडेंट्स के ऊपर, एम्बिडेंट्स न्यूक्लियोफाइल्स के ऊपर। जो एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल के बारे में बताया जाता है कि इसके पास दो साइट होता है न्यूक्लियोफाइल्स के लिए। Nucleophiles which have two site of electron rich center और in which two और more atom bear a unshared pair of electron. मतलब एक ऐसा Reagent, एक ऐसा Reagent जो कि न्यूक्लियोफिलिक नेचर में है और जिसके पास दो साइट है इलेक्ट्रॉन रिच का, ठीक है, या बोले कि जिसके पास दो या दो से ज़्यादा एटम है जो अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन रख रहे हैं, उन सबको अपन एम्बिडेंट के अंदर रखते हैं। पहला एग्जाम्पल है के एन ओ टू, सामने दिख रहा है। दूसरा एग्जाम्पल है N H two O H, यहाँ पे ऑक्सीजन के पास भी लोन पेयर है और नाइट्रोजन के पास भी लोन पेयर है। वैसे ही के सी एन, के सी एन देखोगे तो सी के पास नेगेटिव चार्ज होता है और एन के पास लोन पेयर होता है। यह कब होगा? जब यहाँ से के प्लस बाहर निकल जाएगा, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे R C O C H two, यहाँ पे सी एच टू माइनस है, दिख रहा है ना, सी एच टू, जूम कर दें दो, ये सी एच टू माइनस है और इस ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, ठीक है। इसके देखो डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड और negative charge, double bond, single bond, negative charge होने के कारण यह कंजुगेशन में है, और जब कंजुगेशन में होगा तो यह नेगेटिव चार्ज मूव करके आएगा सिंगल बॉन्ड पे और डबल बॉन्ड मूव होके आएगा इस इलेक्ट्रॉन रिच एटम के पास। तो इसका दूसरा फॉर्म जो बनेगा C H two double bond C single bond R single bond O minus. तो यह जो बनेगा भाई, यह आपस में दोनों रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कहलाएँगे। क्या कहलाएँगे? रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कहलाएँगे। So resonating structures are also ambident nucleophile, ये, ये भी आपको एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल में आते हैं। अब दूसरा जो हमारा है वह है ये देखो एम्फीफाइल मतलब molecules which contain a multiple bond between carbon and more electronegative atoms can act as both electrophile और न्यूक्लियोफाइल। ध्यान से सुनो, molecules contain a multiple bond between carbon and a more electronegative atom which can act as both electrophile और न्यूक्लियोफाइल। एक ऐसा मॉलिक्यूल्स है जिसके पास मल्टीपल बॉन्ड है, किसके बीच में? कार्बन और एक मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव के बीच में। तो हम जानते हैं हमेशा कार्बन क्या होगा, प्लस चार्ज कैरी करेगा और more electronegative minus charge carry करेगा। तो इस हिसाब से प्लस चार्ज कैरी करने वाला इलेक्ट्रोफाइल टाइप के हो गए, क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, और मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव जो नेगेटिव चार्ज कैरी करेगा वह न्यूक्लियोफाइल टाइप का होगा। इसका तगड़ा एग्जाम्पल है कार्बोनिल कंपाउंड। यहाँ सी डबल बॉन्ड आपको दिख रहा है, इस कार्बोनिल कंपाउंड में कार्बन जो है, कार्बन जो है यह इलेक्ट्रोफाइल सा बिहेव करेगा और ऑक्सीजन जो है वह न्यूक्लियोफाइल सा बिहेव करेगा। मतलब एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर, दूसरा न्यूक्लियोफिलिक सेंटर होगा, ठीक है। फिर है यहाँ पे एक एग्जाम्पल है आर सी एन, मतलब C H three C N. ये ट्रिपल बॉन्ड है कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में। ट्रिपल बॉन्ड होने के कारण यहाँ पे हमेशा नाइट्रोजन क्या होगा, नेगेटिव होगा, कार्बन पॉजिटिव होगा। तो कार्बन पॉजिटिव हुआ मतलब यह इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होगा, और इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट जो हो जाते हैं उसको अपन इलेक्ट्रोफाइल्स बोलते हैं। और न्यूट्रॉन आपको जो नाइट्रोजन जो है वह इलेक्ट्रॉन रिच होगा, जिसको अपन न्यूक्लियोफाइल बोलेंगे। तो इस तरह से एक ही कंपाउंड में इलेक्ट्रोफाइल के साथ साथ न्यूक्लियोफाइल भी आ गया, तो इसको बोलेंगे अपन एम्फीफाइल। मतलब एक ही मॉलिक्यूल्स के अंदर, एक ही मॉलिक्यूल्स के अंदर इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर और न्यूक्लियोफिलिक सेंटर दोनों पॉसिबल होगा तो एम्फीफाइल बोलेंगे। और एक ही मॉलिक्यूल में जब दो न्यूक्लियोफिलिक सेंटर होंगे तो उसको एम्बिडिएंट बोलेंगे, ठीक है। और जो न्यूक्लियस लविंग होगा, न्यूक्लियस पर अटैक करेगा, उसको न्यूक्लियोफाइल बोलेंगे। वैसे ही जो आपको इलेक्ट्रॉन लविंग होगा, इलेक्ट्रॉन पर अटैक करेगा, इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर पर अटैक करेगा, उसको अपन इलेक्ट्रोफाइल्स बोलेंगे। तो हमने Attacking Reagents में इलेक्ट्रोफाइल, न्यूक्लियोफाइल, एम्बिडिएंट और एम्फीफाइल देखा। अब थोड़ा सा कंपैरिजन के ऊपर आते हैं अपन, इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल में कुछ कंपैरिजन है उसको देख लेते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल में कुछ कंपैरिजन है, थोड़ा सा उसको देख लिया जाए। चलो अगर अपन बात करें इलेक्ट्रोफाइल्स और न्यूक्लियोफाइल्स में, यहाँ पे तो पहला जो इलेक्ट्रोफाइल्स है वह एक्सेप्ट करेगा इलेक्ट्रॉन पेयर को, न्यूक्लियोफाइल सप्लाई करेगा इलेक्ट्रॉन पेयर को।
दूसरा, इलेक्ट्रोफाइल्स है इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होंगे, जो न्यूक्लियोफाइल है वह इलेक्ट्रॉन रिच होगा। Third one, electrophile attack the point of high electron density, मतलब इलेक्ट्रोफाइल को अटैक करने के लिए इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मैक्सिमम चाहिए और न्यूक्लियोफाइल को attack on the point of low electron density, मतलब जहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगा, इलेक्ट्रॉन पुअर सेंटर होंगे, वहाँ न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, और जहाँ पे इलेक्ट्रॉन रिच सेंटर होगा, खूब इलेक्ट्रॉन होंगे, वहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा। इस इलेक्ट्रोफाइल जो है यह लुईस एसिड जैसा बिहेव करता है और न्यूक्लियोफाइल लुईस बेस जैसा बिहेव करता है। Electrophile possess an empty orbital to receive the electron pair. Electrophile possess an empty orbital to receive the electron pair, मतलब इलेक्ट्रोफाइल के ऊपर पास जो है वो एम्प्टी ऑर्बिटल होगा, खाली ऑर्बिटल्स होगा, और उसी खाली ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन पेयर को रिसीव करेगा। जबकि न्यूक्लियोफाइल्स के पास आपको possess an electron pair which is loosely hold, held and can be supplied easily. जो न्यूक्लियोफाइल होंगे उसके पास भी इलेक्ट्रॉन पेयर होगा, लेकिन वो लूजली बॉन्डेड होगा और वह सप्लाई किया जाएगा आसान तरीके से किसी और मॉलिक्यूल्स को। ठीक है, electrophile usually positively charge species, nucleophile usually negatively charge species. वैसे ही electrophiles form an extra bond with nucleophile. Electrophile है वो एक्स्ट्रा बॉन्ड बनाएगा न्यूक्लियोफाइल के साथ में, और nucleophile increases its covalency by one unit, मतलब देने के बाद इसके अंदर चेंज देखने को मिलेगा, एक न, एक बॉन्ड इसके और बढ़ जाएँगे। तो इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल्स में कॉमन कुछ डिफरेंसेस थे जिसको हमने अभी यहाँ पे देखा। कुछ बातें और भी बोल सकते हैं अपन, जैसे कि इलेक्ट्रोफाइल है, इसके पास हमेशा वैकेंट ऑर्बिटल होगा, इनकम्प्लीट ऑर्बिटल होगा, इनकम्प्लीट ऑक्टेट होगा, और न्यूक्लियोफाइल में आपको हमेशा कंप्लीट ऑक्टेट देखने को मिलेगा। ठीक है, कुछ एग्जाम्पल्स मैं यहाँ ऐड कर रहा हूँ, ध्यान से देखो। जैसे कि N H four plus and H three O plus, N H four plus and H three O plus, वह दोनों के दोनों के ऊपर प्लस चार्ज है, बट कोई भी इलेक्ट्रोफाइल नहीं है, कोई भी इलेक्ट्रोफाइल नहीं है। इसलिए नहीं है कि एन एच फोर प्लस के में नाइट्रोजन का ऑलरेडी ऑक्टेट कंप्लीट होता है और एच थ्री ओ प्लस में ऑक्सीजन का ऑलरेडी ऑक्टेट कंप्लीट होता है। तो जिसका ऑक्टेट कंप्लीट हो वह कभी भी इलेक्ट्रोफाइल जैसा बिहेव नहीं कर सकता। इलेक्ट्रोफाइल का कंडीशन ही होता है कि मस्ट है वैकेंट ऑर्बिटल, उसके बाद वैकेंसी होना चाहिए, एम्प्टी ऑर्बिटल होना चाहिए, होगा तभी जाके वह इलेक्ट्रॉन ले पाएगा। ठीक है, तो ये सब इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल्स के रिगार्डिंग कहानी थोड़ी बहुत हुई। तो चलिए अभी हमने देखा complete information on the Attacking reagent. हमने पूरा Attacking Reagents अभी कवर कर लिया, ठीक है। Attacking Reagents पे अगर आप इसको लिंक करना चाहो तो इसको आप, आप carbocation, carbanion, carbon free radical, carbene, nitrene पढ़े थे, और साथ में हमने पढ़ा था वहाँ पे क्या बोलते हैं बॉन्ड क्लीवेज, होमोलाइटिक और हेट्रोलाइटिक। तो जो General Organic Chemistry है G.O.C, उसके तीन जो छोटे-छोटे बेसिक पार्ट्स थे उसको मैं कवर कर दिया। चौथा पार्ट्स जो है वह इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट है, और इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट छोटा सा नहीं है, इसमें टाइम लगेगा। तो मैं इस इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट को स्टार्ट करने वाला अभी नहीं हूँ, क्योंकि स्टार्ट करने के बाद आपको एक पूरा लंबा लेक्चर होगा, इसीलिए अलग से इसके ऊपर इंडक्टिव का अलग क्लास, मेसोमेरिक का अलग क्लास, हाइपर कंजुगेशन का अलग क्लास, इलेक्ट्रोमेरिक का अलग क्लास बनेंगे। तो यहाँ पे कम से कम चार लेक्चर और लगेंगे तब जाके यह G.O.C कवर होगा। तो हमने अभी तक कवर किया है नोमेनक्लेचर, आइसोमेरिज्म और G.O.C में दो लेक्चर। तो आज के लिए यह छोटा सा लेक्चर इतना ही, फिर हम लोग अगले लेक्चर में देखते हैं और इससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो बड़ा सा लेक्चर हो सकता है कवर करेंगे। जो भी आपको डाउट है इससे रिलेटेड प्लीज़ आप पूछें, आप कमेंट करें, या आप हमारा जो एप्लीकेशन बना हुआ है टेक एंट्रेंस क्लासेस का, वहाँ पे जाके भी आप राइज कर सकते हैं अपने डाउट, आपको जवाब दिया जाएगा जैसे ही देखा जाए। मैं आपके क्वेश्चन और डाउट्स का वेट करूँगा, ठीक है। तो आज के क्लास में इतना ही, आप सबको thank you.